एंटी ए यूजी सिनेट यानी निमीजी नेट सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से समस्कार दोस्तों मेरा नम रहतास निमी है और आप सभी का सवागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं विसर्च के इंदर के बारे में इनमें से दोस्तों काफी बार कोशन आ चुके हैं तो यह टोपिक करना हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों अगर आप चाहे तो बहुत अच्छे से स्टड़ी करने के लिए हमारा पे हमने अलग कर खें टीचिंग के कोशन अलग कर खें कमियोंकैसन के लग कर खें इस तरिके से सभी 10 यूनिट के स्ट हैं जो कोश्चन है आपको अलग-लग किये हुए मिलेंगे इसके साथ दोस्तों हम आपको सभी टै युनिड के लाईड मोग टेस्ट देते हैं दोस्तों अगर आपको हमारा पेड़ कोर्स जोइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस वर्टसअप नंबर पर कॉंटेक्ट कीजिए दोस्तों सबसे पहले हम ये देखते हैं कि रैफरेंस होता क्या है इसके बारे में हमें बेसिक जानकारी होनी चाहिए देखिए जब भी हम पिएचडी वगरा लिखते हैं तो उसके अंदर हमें ये देना होता है कि हमने जो वर्क किया है वो कहां कहां से लिया है जो रैफरेंस कहते हैं इससे क्या हुता है दोस्तों इसे काफी तरह की बात नोती एक तो यह होता है कि जो हम reference देते हैं उससे हमारी जो research है वह reliable हो जाती है वो authentic हो जाती है और दूसरा क्या कि जो आगे आने वाले researcher है वो research करें तो उन्हें भी पता चल जाएगा कि है जो research हम कर रहे हैं उससे related और किसे ने research कर रखी है तो इस तरीके के reference आपने कई book वगरा में देखे होंगे तो इनहीं के बारे में आज हम चर्चा करेंगे और यह अलग-अलगत रहके होते हैं जैसे APA style, MLA style, Chicago style तो अलग-अलगत रहके होते हैं तो उनहीं के बारे हम चर्चा करेंगे दोस्तों research के अंदर paper first में मुख्य रूप से APA MLA और Chicago style के बारे में पूछा जाता है अब बात करके हैं सबसे पहले APA style के बारे में क्या होता है APA style सबसे पहले 1939 के अंदर यूज किया गया था और यह मुख्य रूप से business criminal और economics law जैसे subject हैं उनमें ज्यादा यूज किया जाता है और अभी जो paper हुआ था June 2019 का उसके अंदर यह पूछा गया था कि APA की full form क्या होती है तो American psychological association इसकी full form होती है इन्होंने यह invent किया था इन्होंने यह बनाया था तो यह हमें पता होना चाहिए इनकी full form भी और अब देखते हैं कि इसमें पहले कैसे question आया और इस से हमें अच्छे से समझ में आ जाए अब यह देखिए इन्होंने यह पूछा हुआ कि इन्होंने लिखे तो में से कौन सा APA style है वो हमें find out करना है अब देखिए एक चीज आपको देखने को मिलेगी कि यह जो चारों को चारों option है यह लग भग आपको देखने में सेम लग चीज है जो आपको देखने की जरूरत है मैं आपको दिखाने की कौसिस कर रहा हूं रूप यह अब देखिए option नमबर जो डी है डी हमारा option नमबर है इसके अंदर क्या है 2010 के बाद देखिए आप इस तरीके का यह डैस लगा हुआ है ठीक है और लेकिन इसमें देखिए इस इस तरीके से इन्होंने डैस लगाया है तो यह चोटी चोटी चीज़े हैं अब बात करते हैं हमकी जो हमारा API style होता है उसका format है वो किस तरीके से होता है क्या होता है इसे किस तरीके से लिखा जाता है अब देखिए API style का हमने format यहां पर दिया हुआ है इसके अंदर क्या हो होगा विकरम सर्मा में जो सर्मा नाम है वो सबसे पहले आएगा और उसके बाद में उसका first name आएगा यानि कि विकरम अब देखिए विकरम के अंदर वी जो पहला अक्सर है वी वो ही हम लिखेंगे पूरा विकरम नहीं लिखेंगे ठीक है यहां से आप देख सकते हैं यह और उसके बाद क्या होता दोस्तों उसके बाद हम डोट लगाएंगे इस तरीके से यह चीज आप देख लो दोस्तों डोट लगाएंगे ना कि इस तरीके से डैस नहीं लगाएंगे डोट लगाएंगे डोट के बाद दोस्तों हम इयर लिखेंगे ब्रैकेट के अंदर हम इ और फिर publication का मतलब है कि किस ने ये प्रकासित किया है किस ने ये print out किया है वो हम यहां पे लिखेंगे अब देखें जैसे यहीं पी एक नीचे example दिया हूआ कुमार R जैसे राजस कुमार हो गया तो राजस कुमार में कुमार सबसे पहले आ गया इसका last name पहले आ गया और राजस का आ रा गया फिर हमने year लहीदी 2015 और डोट लगा दिया और फिर effect of tv फिर डोट लगा दिया फिर कहां से पब्लिस हुआ है रोहतक से पब्लिस हुआ है और किसने पब्लिस किया यह अजंता पब्लिकेशन ने पब्लिस किया है अब देखिए यहां से आप बिलकुल असानी से समझ सकते हैं और एक चीज़ आपको ध्यान देने की जरूरत है यहां इसके अंदर जो यह देखिए आपको यहां से लेके यहां तक सभी में डोट नजर आएंगे और लेकिन यहां पर यह देखिए यह डबल डोट इस तरीक सकते हैं कि इसका यही ऑप्सन क्यों आया है यही अंसर क्यों आया यह आप अच्छे से देखना अगर आपको समझ में ना आए तो आप मेरे से पूछ सकते हैं बहुत अच्छे से मैंने समझाने की कोशिस की है और यहां पर मैंने हिंदी में भी दिया है ठीक है अब confusion दिया हुए यह यूजी सी नैट ने खुद confusion दिया हुआ है जो थोड़ा सही नहीं है अब देखिए मैं आपको question पढ़ के सुनाता हूँ उससे आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ जाएगा अब देखिए यहां पे इन्होंने APA style के बारे में पूछा हुआ है यह देखिए इन्होंने यह इसका answer यह है BCD पहले ही मैं बता देता हूँ उसका answer बी में क्या है इवेंटर author's name last name first चलो यह अच्छी बात अभी last name पहले आना चाहिए यह बात हमने पहले भी पढ़ी है अब देखिए दोस्तों अगला देखते हैं option number C italicized title of longer work such as book and journal इन्होंने क जो नाम है वो हमें italic करके लिखना है italic का मतलब समझतों ना दोस्तों इस तरीके से टेड़ा करके लिखना है अब यहां पे हमें problem आती है दोस्तों अब देखिए एक चीज मैं आपको बताओं कि इन्होंने सभी के अंदर भी option दिया हुआ है और इसका answer भी यही दिया problem समझने की कोशिश कीजिए यहां पे इन्होंने कहा है कि जो book का name है वो हमें italic करके लिखना होगा चलो हम माल लेते हैं italic करके लिखना है आपकी बात ठीक है लेकिन अब जो हमने question ओपर यह पढ़ा इसमें आप यह बता दीजिए कहीं भी italic है कहीं भी नाम italic नहीं दिया हुआ और आप चाहे real real जो paper वो देख लेना अगर मैं यहां पर real paper दिखाता तो वो काफी धुंदला होता आपको अच्छे से यह समझवें नहीं आता इसलिए मैंने टाइप किया है ठीक है तो यहां पर इन्होंने कहीं भी italic नहीं दिया लेकिन अगले ही question में यह कह रहे है कि जो book का name होगा वो italic होगा तो देखिए UGC net है वो खुद गलती कर रहा है एक के अंदर italic करके दे रहा और दूसरे के अंदर italic करके नहीं दे रहा तो यह चोटी सी एक गलती है UGC net की जो student को confuse करता हुआ आ रहा है तो हमें क्या करना है अब हमारी बात आते दोस्तों हम question लेकर चलते हैं option number A ऐसे simple दिया है और B के अंदर यह जो fundamental of computer science italic करके दिया हुआ है तो हमें उसी पे tick करना है ठीक है और सारी चीजे वही रहेगी जो यह रहती है अब देखिए तो दोस्तों छोटी सी यह चीज ध्यान में रखना क्योंकि UGC ने खुद हमें confuse किया है अग last name पहले आएगा first name बाद में आएगा yearbook वगरब वो सारी चीज बिल्कुल सही आएगी API style के अंदर यहां पर हमने example भी दे रखा यह पढ़ सकते हैं और दोस्तों अगर आपको कोई भी बात समझ में ना आए हो सकता है कि कुछ confusion हो जाए आपके दिमाग में तो आप हमसे comment works क जरी पूछ सकते हैं या फिर आपको हमारा WhatsApp number मिल जाएगा उससे भी आप पूछ सकते हैं अब हम आगे देखते हैं दोस्तों आगे आता है हमारा MLA style आता है अब देखिए MLA style के अंदर क्या आता है इसे सबसे पहले कहते क्या है इसकी full form क्या है modern language association कहते हैं इसकी full form पूछी जा सकती है तो यह आप याद रख लेना इसको सबसे पहले अमरिका में 1985 के अंदर यूज किया गया था और इसको ज्यादतर humanities and literature जो subject होते हैं उनके अंदर ज्यादा यूज किया जाता है अब देखते हैं इसके अंदर कैसे question आये हैं इनमें जून 2013 के अंदर question आया था अब यहाँ पे हमने हिंदी में दिया हुआ है और English में भी दिया हुआ है अब इसे हम समझने के लिए English वाला question देखते हैं अब देखें दोस्तों इसमें वही बात आ रही है कि यह चारों के चारों option आपको लगबग सेम देखने को मिलेंगे लेकिन minor चोटा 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 चोट difference है अब देखें यही आ गया option number C की बात करें तो यहाँ पे देखिए इन्होंने इस तरीके से डैस लगा दिया और इसके अंदर नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे ऐसा डैस नहीं है डी वाले में नहीं है ठीक है तो यह चोटे चोटे difference है अब option number B की हम बात करें तो इन कि नहीं से हमेश सीकhna कि MLA style के इनदर क्या होता है एक्चैल में क्या होता है अब देखें MLA style के अंदर सबसे पहले March name आता है इसके अंदर वो सबसे last में दिया हुआ है, सबसे last में आएगा year, ठीक है, और AP style के अंदर क्या था दोस्तों, AP style के अंदर हमारा जो year है, वो first name के बाद आ रहा था, और bracket के अंदर आ रहा था, लेकिन यहां पर क्या है कि year वो last में आएगा और bracket के अंदर नहीं आएगा, ठीक है, यह main major difference है, AP और MLA style के अंदर, और एक चीज और इसमें आप देख लीजिए कि जो इस तरीके से, जो dash है, वो कैसे आएगा, कहां पे आएगा, वो हमें देखना है, अब देखिए, इसके अंदर हम देखने की कोशिश करते हैं, option number D इनोंने सही दिया है, तो इसके अंसार क्या है, कि सब से पहले last name आएगा, और फिर इस तरीके से dash आएगा, कौम आएगा, या इसे जो भी कहले मुझे actual पता नहीं है दोस्तों, और फिर आएगा first name आएगा, फिर dot आएगा, फिर dot आएगा, फिर dot आएगा, और अब ये देखिए, year, year के अंदर इस तरीके का, ये dash है, और first name के ब हमारा इस तरीके का, यानि कि दो बार ये हमें use करना पड़ रहा है, अब इसका हम example लेके चलते हैं, अब देखिए, जैसे राजस कुमार, अब देखिए, राजस कुमार के अंदर हमारा कुमार पहले आगा है, यानि के last name, फिर आगे राजस, अब इसके अंदर जो हमारा first name है, वो पूरा लिखना है, API style की तरह ये नहीं है, कि उसका first name का पहला अकसर लिखना वो नहीं है, और आगे क्या है, आगे जैसे dot आगया, dot के बाद में effect of tv, यानि की book का name आगया, फिर रोहोत तक आगया, यानि कि जहां से वो publish हुआ है, और फिर जनता publication, जिसने उसे publish किया है, वो आगया, और फिर ये दोबारा इस तरीके से dot आगया, dot आगया, और फिर ये आगया हमारा year आगयी, ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारा MLA style होता है, यहां से आप बिलकुल असानी से समझ सकते हैं, बस आपको ये चोटी चोटी चीज रखने, ध्यान रखने के जरूर है, कि dot कहां पे लगेगा, इस तरीके से जो days है, वो कहां पे लगेगा, तो ये हमें देखने की जरूरत है, और आगे दोस्तों ये हमने दोबारा फिर ये इनका comparison करके दिखा रखाई है, ये हमारा APA style है, MLA style है, और जो एक और style जो आता है, वो हम मैं बता देता हूं दोस् style, अब देखे, इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर भी last name पहले आएगा, first name बाद में आए, फिर जो book का नेम है, वो italic आएगा, palace आएगा, publication आएगा, year आएगा, ठीक है, तो ये थोड़ा सा इसके अंदर difference है, और इसमें अभी तक वैसे तो question नहीं है, सिकागो style में से तो फिर भी आप करके देख लेना इनको, ये ज़्यादा, वो difficult भी नहीं है, और इसके अलावा और भी हमारे style है, publication के, काफी तरह के style है, अनकिनत style है, और अगर आप देखना चाहो तो ये देख सकते हैं, दोस्तों, इन में से जो आप मेलनी क्या है कि आप एक बार इनको प फुल फॉम है, वो पढ़ लेना, और डिटेल में आपको ये जो दो style है, हमारे ये डिटेल में पढ़ने बहुत जरूरी है, क्योंकि इन में से करेब 4-5 बार question आ चुके हैं, दोस्तों, आज के लिए वस इतना ही, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इस वीड क्योंकि दोस्तों